हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस न्यूज में आपका हार्दिक स्वागत है, स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के आर्डर को लेकर, जो कि कल आर्डर आ गया था, रात में ही आ गया था, उसके लिए हमने वीडियो बनाया था। और NIOS D.El.Ed, जो कि पहले वीडियो में हमने भी कहा था कि NIOS D.El.Ed जीत रहा है, उसके लिए हमें माफ़ करिए, क्योंकि जजमेंट ना आने से पहले ये चीज़ क्लियर हो गई थी कि NIOS D.El.Ed जीत रहा है, बट कुछ कारण की वजह से NIOS D.El.Ed को झट सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका मिलता है। सभी बहुत चौदह से चौदह लाख से ज़्यादा विद्यार्थियों को कहीं ना कहीं इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है, जो कि NIOS D.El.Ed करके शिक्षक बने थे। लेकिन हाँ, ये सबसे बड़ी खबर है कि NIOS D.El.Ed शिक्षक भर्ती से बाहर नहीं होंगे। समझिए पूरी डिटेल में क्या था उसमें और जजमेंट को लेकर हम आपको बताएंगे क्या है। जैसा कि देखिए यहाँ क्यू आर कोड लगा, Q R code search search के आप इसका जजमेंट निकाल सकते हैं। The Supreme Court of India civil appeal number and judiciary civil appeal number है of arising three two three five eight three ten of two thousand twenty four, Jasbir Singh and others और petitioner versus state of Uttarakhand. Uttarakhand का केस था, वही केस है जो सुप्रीम कोर्ट में गया, जिसका कल फैसला आया। उसके पहले फैसला रिजर्व था, लेकिन फैसले में क्या हुआ इसके बारे में बात करें, क्योंकि फैसले में यही हुआ कि कुछ मुद्दे ऐसे थे जो 18 मंथ का मेन मुद्दा, मेन चीज़ क्यों हारा है, जो D.El.Ed है, NIOS D.El.Ed किस लिए हारा, ये सबसे बड़ा अहम मुद्दा है। क्योंकि 18 महीने का D.El.Ed डिप्लोमा कोर्स 2 साल के डिप्लो, डिप्लोमा वाले रेगुलर कोर्स के बराबर नहीं है। शीर्ष कोर्ट ने इसी बात को कहा और यहीं पर NIOS D.El.Ed हम आपको बार बार भी बता रहे थे कि कहीं ना कहीं इसमें NIOS D.El.Ed कमज़ोर होता हुआ दिखा था। लेकिन बिहार और उत्तराखंड, उसके बाद त्रिपुरा हाई कोर्ट के फैसले को क्या कर दिया गया, उनके फैसले को पलट दिया। शीर्ष कोर्ट ने D.El.Ed और डिप्लोमा धारक के नई शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में ना शामिल होने को कहते हैं। कहने का मतलब है जो शिक्षक भर चुके हैं, जो शिक्षक उसमें NIOS D.El.Ed बन चुके हैं, उनको बाहर करने की कहीं बात नहीं कि आप पूरा अड़तीस पेज का जजमेंट है, आप पढ़ सकते हैं। हमने उसके पहले भी वीडियो में आपको कहा कि सिर्फ उनके लिए है जो कि अब आने वाली भर्ती में वो धारक वो, वो वैलिड नहीं होंगी, यही खबर है। जैसे कि b.Ed आप देख सकते हैं, b.Ed के मैटर में कि जो नौकरी पा गए थे उनको बाहर नहीं किया गया, लेकिन अब b.Ed वाले पीआरटी में शामिल नहीं। उसी आधार पर यह कहा गया है कि डिप्लोमा के जो ऑलरेडी शिक्षक बन चुके हैं उनको कोई खतरा नहीं है इस बात को लेके, बट अब आने वाली भर्तियों में ये शामिल नहीं होंगी। आप देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को महत्वपूर्ण फैसला देते हुए राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान NIOS को अठारह महीने के डिप्लोमा पाठ्यक्रम दो साल के डिप्लोमा के बराबर नहीं है। शीर्ष अदालत ने कहा कि सभी तथ्यों को जाहिर होता है कि NIOS 18 महीने के डिप्लोमा राष्ट्रीय शिक्षक मानव परिषद के फैसलों के खिलाफ उत्तराखंड सरकार और जसबीर सिंह अन्य द्वारा दाखिल विशेष अनुमति की याचिका को खारिज करते हुए डिप्लोमा के बराबर नहीं माना गया। एनसीटी द्वारा बाईस अगस्त तेईस अगस्त 2010 से उनतीस जुलाई 2011 के अधिसूचना को स्थान पर। कहने का मतलब आपको ये समझ सकते हैं कि NIOS D.El.Ed अब आगे आने वाली भर्तियों में वैलिड नहीं होगा, यही खबर थी, इसको खारिज कर दिया गया। लेकिन ये कहीं पर फैसले में ये नहीं कहा गया जो शिक्षक हैं या जो शिक्षक बन चुके हैं या नौकरी में हैं उनको कहीं निकालने की बात नहीं की गई है। इस बात को आपको स्पष्ट रूप से क्लेरिफाई हो जाएगा। और सिर्फ मुद्दा हारने का मुद्दा ये था कि ये NCTE ने जो भी किया था कि 18 महीने का कोर्स दो वर्ष के डिप्लोमा कोर्स के बराबर किया था। यहाँ पर शीर्ष पॉइंट जो सुप्रीम कोर्ट ने कहीं ना कहीं एनसीटीई से जवाब मांगा, एनसीटीई जवाब नहीं दे पाई, यही कारण था हारने का। वरना केस जीता हुआ केस ऐसा लग भी रहा था। आप कल तक देखोगे बहुत सारे चैनल, यहाँ तक मैंने खुद भी इस कहा था कि NIOS D.El.Ed जीत रहा है, लेकिन जब फैसला आता है तो फैसला NIOS D.El.Ed के खिलाफ होता है और NIOS D.El.Ed को कहीं ना कहीं हार का सामना पड़ता है। इसमें bed वालों को जीत मिलती है। तो ये था, यही बात थी। तो कहने का मुद्दा मेन ये था कि 18 महीने का कोर्स दो वर्ष के बराबर कैसे है, इसको प्रूफ करने में एनसीटीई को बहुत हालत ख़राब हो गई और सुप्रीम कोर्ट ने इसी पॉइंट को रखते हुए कहीं ना कहीं NIOS D.El.Ed को इस भर्ती से, मतलब उनके या जो दाखिल या खारिज, जो दाखिल याचिका थी उसको खारिज कर दिया और यहीं पर उनको हार का सामना करना पड़ा। यही खबर थी। लेकिन कहीं शिक्षक भर्ती जो ऑलरेडी शिक्षक है उनके लिए कहीं बाहर करने की बात ही नहीं की गई, वो ऑलरेडी ज्वाइन रहेंगे। यही खबर थी। अगर वीडियो पसंद आता है चैनल को लाइक करें, कमेंट्स करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें और हमें माफ़ करें जो कि हमने कल ये चीज़ कहा था कि NIOS D.El.Ed जीत रहे हैं, उसके लिए हमें, क्योंकि हमने पूरा जजमेंट नहीं था, हमने सिर्फ लाइव जजमेंट देखा था और लाइव जजमेंट लास्ट का पॉइंट हमने क्लियर नहीं, क्लेरिफाई नहीं कर पाया था, इसी वजह से थोड़ा सा आ, मिस्टेक हो गया था, इसके लिए हमें माफ़ करिएगा। वो दूसरी चीज़ है कि भाई आने वाले भर्तियों में क्या होने वाला है, क्योंकि वह उनको वैलिड नहीं किया जाएगा। Thank you all of you, nice day.